Good afternoon everyone. आज के Thehindu के चेन्नई एडिशन के साथ न्यूज एनालाइज करने के लिए जो आने वाले टाइम में करंट अफेयर के क्वेश्चंस बन सकते हैं, मैं आप सबका स्वागत करता हूं royaleiasacademy के इस प्लेटफॉर्म पर। आज का अपना टैगलाइन है, शादी की उम्र कितनी होनी चाहिए? 21 साल, 18 साल तो ऑलरेडी है ही। गवर्नमेंट का कहना है कि 21 साल कर देने से गर्ल्स को एक कैरियर डिसीजन करने में और मेंटली और फिजिकली स्ट्रेंथ गेन करने का थोड़ा सा और टाइम मिलेगा। Undoubtedly it is correct. शादी की एज कितनी होनी चाहिए ये इंडियन कल्चर में आज का इशू नहीं है। आज से पहले 1891 में जब अंग्रेज लेकर के आए थे एज ऑफ कंसेंट बिल, चूंकि मैं ये पेपर इसलिए नहीं पढ़ता हूं कि देश का न्यूज आपको दे रहा हूं, आप बहुत अवेयर हो जाएंगे। केवल एक ही पर्पस है, वो है कंपटीशन में आने वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तो मैं हिस्ट्री में ले चलता हूं आपको। 1891 में एज ऑफ कंसेंट बिल आया था। आज जब ये एज पर कंटेंशन हो रहा है, बहस चल रहा है, तो UPSC एक बार हिस्ट्री में जाकर जरूर देखेगी कि पहले क्या हुआ था। 1891 में एक बिल लाया गया था, एज ऑफ कंसेंट बिल। इसमें यह कहा गया था कि गर्ल्स की जो शादी की उम्र है उस टाइम पे, आज से लगभग 130 साल पहले, 8 साल से बढ़ा करके 11 साल कर दिया जाए। तिलक, लोकमान्य तिलक जो बहुत बड़े नेशनलिस्ट माने जाते हैं, उन्होंने इसको अपोज किया था कि नहीं 8 साल ही ठीक है, और अगर एज बढ़ाना है तो वो इंडियन सोसाइटी बढ़ाएगी, हम इंडियंस डिसाइड करेंगे। अंग्रेजों को उन्होंने कहा कि तुम कौन होते हो ये बताने वाले कि हमारे यहाँ एज कितना है। उनको ऐसा तिलक ने उस टाइम पे ये एज्यूम किया था कि ये कल्चरल इंटरफेरेंस है। सेम कंडीशन आज है। आज जब सेंट्रल गवर्नमेंट कह रही है कि शादी की एज 21 साल कर देते हैं, तो अपोजिशन के कुछ लीडर का कहना है कि ये गर्ल्स खुद डिसाइड करेंगी। कुछ लीडर तो ऐसे, ऐसे वक्तव्य देते हैं जिनका कोई मीनिंग नहीं है कि गर्ल्स अगर 18 साल में वोट दे सकती हैं, पीएम चुन सकती हैं, तो शादी क्यों नहीं कर सकती हैं। इसका कोई मतलब नहीं बनता है। सारे गर्ल्स को एक तरह का राइट हमारे कंट्री में कॉन्स्टिट्यूशन ने भले ही दे दिया है, बट सोशली बहुत ज्यादा डिफरेंस है। सारी लड़कियां इंडिया की दिल्ली मुंबई में मेट्रोज में नहीं रहती हैं कि उन्हें फ्रीडम अवेलेबल है। गांव में, रूरल इलाके में, ट्राइबल इलाके में, शेड्यूल एरियाज में रहने वाली गर्ल्स को आज भी उनके पेरेंट्स और सोसाइटी डिसाइड करती है कि इनकी शादी कब होगी, इनके बच्चे कब होंगे और कितने होंगे।
So we must need to think over it. Government का बहुत अच्छा डिसीजन है कि 21 साल कर दिया जाए ऑफिशियली। ऑफिशियली 21 साल करने से पेरेंट्स पर एक साइकोलॉजिकल प्रेशर आएगा, वो ग-, गर्ल्स को पढ़ाने का काम करेंगे, कैरियर देने का काम करेंगे, थोड़ा सा चॉइस मिलेगा उनको। एनीवे, ये एज ऑफ कंसेंट बिल आज के ये 21 साल या 18 साल के टर्म्स में इंपॉर्टेंट है। आज का आप टैगलाइन यही देखा होगा आपने, तिलक ने उस टाइम पे अपोज किया था, अपोजिशन आज भी हो रहा है। नेक्स्ट न्यूज आर्टिकल है कि Rajya Sabha passes electoral reforms bill amid opposition protest. मैंने आपको पहले भी बताया था कि पार्लियामेंट में एक बिल लाया गया था जिसमें वोटर लिस्ट को, वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करना है, उससे बोगस वोटिंग रुकेगी। वो इंसान जो एक से ज्यादा जगह वोटर लिस्ट में लिस्टेड है उसकी पहचान हो सकेगी और एक सिटीजनशिप एक ही वोट मिलेगा, वन सिटीजनशिप वन वोट। ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन बंगाल के और कुछ ऐसी जगह के कुछ एमपीज इसका अपोजिशन कर रहे हैं क्योंकि उन्हें बोगस वोटिंग ही हमेशा मिलता रहा है। अच्छा, खास करके राज्यसभा के मेंबर जब अपोज करते हैं तो ये समझ में नहीं आता है कि इन्हें उसमें क्या मिलना है, इनका इलेक्शन डायरेक्ट तो होता नहीं है। So it is PT politics. ये बहुत अच्छा डिसीजन है गवर्नमेंट का, वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना वेरी गुड डिसीजन है ये। एक नजर डालते हैं वोटर लिस्ट से रिलेटेड प्रोविजन क्या है। आर्टिकल 324 कहता है कि एक इलेक्शन कमीशन होगा, इसका मेंबर डिसाइड करना पार्लियामेंट का काम है, जो टाइम टू टाइम अमेंड करके या नोटिफिकेशन ला करके डिसाइड करते रहती है। फिलहाल एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं और दो मेंबर हैं, यानी तीन मेंबर का बॉडी है इलेक्शन कमीशन। और ये आर्टिकल 324 में इलेक्शन कमीशन का प्रोविजन है, यानी इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। बात करें 325 की, तो आर्टिकल 325 कहता है कि वोटर लिस्ट में किसी पर्सन का नाम केवल इसलिए नहीं निकाल दिया जाएगा या शामिल कर लिया जाएगा क्योंकि वो किसी स्पेशल कास्ट, रिलीजन, रेस या पर्टिकुलर सेक्स से बिलोंग करता है, मेल है, फीमेल है, ट्रांसजेंडर है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वोटर आईडी कार्ड में सबका जनरल नाम होगा विदाउट एनी टाइटल। आपको याद होगा टाइटल अपने कंट्री में मना किया गया है आर्टिकल 18 के तहत। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। 326, 326 कहता है, 326 कहता है कि लोकसभा और विधानसभा यानी lower house of parliament and lower house of, जहां पे दो होते हैं जैसे लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल भी है अपने पांच स्टेट में, अभी आंध्रा ने हाल ही में छोड़ दिया है। तो 326 कहता है कि लोकसभा और विधानसभा का चुनाव एडल्ट सफरेज पर होगा, यानी जो भी पर्सन 18 ईयर से ऊपर है या 18 ईयर का है वो वोट देगा और वो इलेक्ट करेंगे लोकसभा और विधानसभा के मेंबर को। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
Sri Lanka ने 13 मोर इंडियन फिशरमैन को डिटेन किया है। आज के न्यूज़पेपर में लास्ट पेज पर इसका डिटेल आपको मिलेगा, वहां पर हम इसे डिटेल में देखेंगे। SHRC, state human right commission, state human right commission और national human right commission, parent organisation है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, जिसे हाल ही में 2019 में कुछ लॉ ला करके काफी चेंज किया गया है एनएचआरसी में। तो एक नजर हम डालेंगे एनएचआरसी पर कि एनएचआरसी आज कितना डिफरेंट है कल के एनएचआरसी से, यानी 1903 के एनएचआरसी से। हर स्टेट में एसएचआरसी का प्रोविजन दिया गया है, लेकिन आज भी कुछ ऐसे स्टेट हैं जहां एसएचआरसी नहीं है, स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन नहीं है। NHRC national human right commission 12 अक्टूबर 1993 को एस्टेब्लिश किया गया। 2019 में, 2019 में इसे अमेंड किया गया इस एक्ट को, यानी प्रोविजन जो एनएचआरसी का दिया हुआ है। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट था वो ये था कि इनका जो एज है उसे हटा करके ईयर कर दिया गया और वो 3 ईयर कर दिया गया। अब जो चेयरमैन और मेंबर होंगे वो 3 साल के लिए अपॉइंट होंगे एनएचआरसी के। बहुत डिफरेंट है ये, याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि ये हाल फिलहाल का अमेंडमेंट है और इस पे काफी हंगामा हुआ था। अभी एनएचआरसी के चेयरमैन ए के मिश्रा हैं, अरुण कुमार मिश्रा हैं। एक दो महीना ये पोस्ट खाली रह गया था, फिलहाल चेयरमैन ए के मिश्रा हैं। एनएचआरसी के मेंबर का सिलेक्शन, एनएचआरसी के चेयरपर्सन का सिलेक्शन एक 6 मेंबर कमेटी करती है जिसे प्रधानमंत्री खुद लीड करते हैं। अपोजिशन लीडर लोकसभा का उस सिलेक्शन कमेटी के मेंबर होते हैं जो एनएचआरसी के मेंबर को सर्च करेंगे। डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा का वो भी मेंबर होते हैं, होम मिनिस्टर वो भी मेंबर होते हैं। तो इनके नेम I mean post याद रखना है कि कौन-कौन सा पर्सन सिलेक्शन कमेटी जो चेयरपर्सन और मेंबर सर्च करता है उसमें शामिल होते हैं। ये मेन चार हैं, home minister, prime minister, opposition leader in Lok Sabha and deputy chairman of Rajya Sabha. NHRC या एसएचआरसी का पावर एग्जीक्यूशन का नहीं है, ये स्टेट पुलिस या सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑर्डर नहीं दे सकता है, केवल रिकमेंड कर सकता है। आज के आर्टिकल में भी आप टर्म देख सकते हैं, recommended that it can not order like court.
It is not a court. ये नेचुरल जस्टिस पे काम करता है। ये रिकमेंड कर सकता है कंपेंसेशन देने के लिए, कन्विक्ट करने के लिए, लेकिन ऑर्डर नहीं दे सकता है। और इसका रिकमेंडेशन ऑब्लिगेटरी भी नहीं होता है गवर्नमेंट पर। सो बहुत सारी चीजें हैं जो अभी और सुधार होना है एनएचआरसी के लिए। अनडाउटली एनएचआरसी ह्यूमन राइट के लिए एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है हमारे कंट्री में। कोलकाता में म्यूनिसिपल पोल्स हुआ था, हमें इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है कि कौन जीता, बट आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा है ये जरूरी है जानना। तो ये आर्टिकल है 243 Z A, 243 Z A article हमें ये कहता है कि हर एक म्यूनिसिपैलिटी में इलेक्शन होगा इसके तहत। तो ये आर्टिकल आपको याद रखना है, UPSC मैट्रिक्स मैच में दे देती है और स्टेट पीसीएस का फेवरेट टॉपिक है। सिमिलरली पंचायत का इलेक्शन 243 के से होता है। मैं ट्रिक बता देता हूं, इलेक्शन के बाद जनरली अपना रिस्पॉन्स क्या होता है, कौन जीता। तो यहां के से कौन, 243 में जो के टर्म यूज हुआ है ये कौन के लिए आप याद रखें। 243 कहता है इलेक्शन हर 5 साल पर पंचायत में, और 243 जेड ए कहता है इलेक्शन हर 5 साल में म्युनिसिपैलिटी में जरूरी है। एक टर्म यूज किया गया है गुपकार कॉल्स। ये गुपकार कॉल्स, गुपकार ग्रुप में भी क्वेश्चन में पूछा जाए, ये जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड एक ग्रुप है, वहां की रीजनल पार्टी ने एक ग्रुप बनाया है। एक टाइप का ये पॉलिटिकल एक कॉलिजन तो है ही, साथ ही साथ आप इसे प्रेशर ग्रुप सम-, प्रेशर ग्रुप समझ सकते हैं। But there is difference between pressure group and political parties. Pressure group politics में इंटरेस्ट नहीं लेता है, ये ऑफिशियल, ऑफिशियली मेंशन किया हुआ है स्टैट्यूटरी में। आज एक बहुत अच्छा आर्टिकल आया है जो अपने स्टेट होम मिनिस्टर हैं नित्यानंद राय, इन्होंने कुछ अच्छी लाइनें बोली है, मैं भी रिसर्च करके इन्होंने कहा हो, बट अपने काम की चीज है अगर हम UPSC एस्पिरेंट हैं तो। किसी ने उनसे पूछा कि एंटी नेशनल क्या डिफाइंड है स्टैट्यूट में या कॉन्स्टिट्यूशन में, तो इनका जवाब था कि एंटी नेशनल माननीय इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी के टाइम में एक आर्टिकल, आर्टिकल 31 डी इंसर्ट करके यूज किया था फर्स्ट टाइम। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट लाया गया था 1976 में, जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, और ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्चुअली 31 डी को इंसर्ट किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। इसमें anti national term, anti national activity use किया गया था, बिल्कुल क्लियर क्लियर इस आर्टिकल 31 डी में।
लेकिन क्राइटेरिया क्या होगा एंटी नेशनल का, अगले दो साल बाद इस पर बहस हुई और जब 44, 43rd amendment act लाया गया, जो कि जनता पार्टी गवर्नमेंट लेकर के आई थी, उसने इसे नल कर दिया, हटा दिया, उसे ओमिट कर दिया। सो एंटी नेशनल टर्म फिलहाल कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में यूज नहीं हुआ है। फर्दर इनका कहना था एन, एनएसआरबी डाटा को ये रेफर कर, कर रहे हैं, इनका कहना था कि NSRB, national crime report bureau, national crime record bureau जो एनुअल क्राइम रिपोर्ट प्रेजेंट करती है, 2017 के रिपोर्ट में एक चैप्टर डाला था उसने, crime committed by anti national elements. As per NCRB anti nationals के तीन कैटेगरी थे, नॉर्थ ईस्ट में इंसर्जेंट्स जो म्यांमार के साथ मिलकर, बांग्लादेश के साथ मिलकर इनस्टेबिलिटी के लिए क्रिएट किए हुए हैं उधर, left wing extremist and terrorist जिसमें कि जिहादी भी शामिल थे। ये तीन क्राइटेरिया है एंटी नेशनल एलिमेंट का। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। ये चेन्नई एडिशन है तो बहुत सारे न्यूज अपने काम का नहीं होगा, लेकिन कुछ न्यूज बहुत काम का होता है। चेन्नई एडिशन के इस पेज में कोई ऐसा न्यूज नहीं है जो आपके लिए जरूरी है। हाँ, एक आर्टिकल आया है, women participation critical for eliminating TB, officials का कहना है टीबी, ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस को खत्म करने के लिए वुमेन पार्टिसिपेशन जरूरी है। अनडाउटली वुमेन पार्टिसिपेशन हर एक मूवमेंट, हर एक जगह जरूरी है जहां पे आप किसी गंदी चीज को एलिमिनेट कर रहे हैं, किसी बीमारी को एलिमिनेट कर रहे हैं, कुछ सक्सेसफुल करना चाहते हैं। Women participation is one of the critical juncture for eliminating anything. आपको as a, as an UPSC aspirant ये याद रखना है कि टीबी एलिमिनेशन का टारगेट क्या इंडिया ने रखा है। ये टारगेट रखा गया है 2024, 2024, 2024 is the target for elimination of TB in India. Next article है contest for innovating solid waste management. Solid waste management एक एवरग्रीन टॉपिक है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के तरीके कितने हैं, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के रूल्स कौन से हैं, आपको ये जरूर याद रखना है। मैं आपको शॉर्टकट में दिखाता हूं कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के तरीके कौन-कौन से हैं।
सबसे प्रीफर्ड, मोस्ट प्रीफर्ड तरीका होता है कि रिड्यूस करें जब वो ओरिजिनेट हो रहा है। ये आप देख सकते हैं, मैंने एक पिरामिड से इसे दिखाने की कोशिश की है सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल को। उसके बाद है रीयूज, अगर आप कर सकते हैं, फिर रिसाइकल, कंपोस्ट, इंसिनरेशन और landfill. Landfill is the least preferred method. UPSC ने क्वेश्चन पूछा था कि which of the following should not be used for solid waste management. तो अगर चार पाँच ऑप्शन आपके पास आ जाएँ तो सबसे पहले आप आउट करेंगे लैंडफिल को। अगर लैंडफिल नहीं है तो इंसिनरेशन को, इंसिनरेशन नहीं है तो कंपोस्ट को। I mean reduce, reuse and recycle, ये जो ट्रिपल आर का फॉर्मूला गवर्नमेंट ने भी हाल फिलहाल में जोड़ दिया है इस पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें। Landfill is the least preferred method, जिसमें क्या किया जाता है कि सॉलिड वेस्ट को जमीन के अंदर दबा दिया जाता है। इंसिनरेशन में एक तरीके से फिजिकल और हाई टेम्परेचर के अंदर इस वेस्ट मटेरियल को रिट्रीट किया जाता है। कंपोस्ट आपको पता ही है, खाद बनाने का प्रक्रिया, तो compost is preferred over incineration and landfill, ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट आप डिटेल में पढ़ें, डिटेल में याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है विदाउट एनी डाउट। एक टर्म यूज हुआ है special package to AP in lieu of a special category status. जो स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर हैं पंकज चौधरी, इनका कहना है कि आंध्र प्रदेश को हम स्पेशल पैकेज देंगे क्योंकि after recommendation of finance commission and after existence of GST, जब से जीएसटी एग्जिस्ट कर रहा है, मार्केट में है, इकोनॉमी में है, जिसमें कि 42% के आसपास जो टैक्स है वो स्टेट गवर्नमेंट को वापस कर दिया जाता है। जीएसटी से पहले उनका जो शेयर था वो 32% था विदाउट जीएसटी। जीएसटी के बाद स्टेट का शेयर हो गया है 42%। तो गवर्नमेंट का कहना है कि ये जो 10% हमने जीएसटी ला करके बढ़ाया, इसके बाद स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की किसी को जरूरत नहीं है। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जनरली अभी भी हमारे कंट्री में कुछ स्टेट को दिया हुआ है और वो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं और बिल्कुल नॉर्थ वाले, जैसे जम्मू कश्मीर के स्टेट हो गए, जम्मू कश्मीर हो गया, जम्मू कश्मीर अब स्टेट नहीं रहा, वो यूनियन टेरिटरी बन गया है, इन्हें अवेलेबल है। हिमाचल भी स्पेशल कैटेगरी में आता है, माउंटेनियस एरियाज वाले, उत्तरांचल भी स्पेशल कैटेगरी में आता है। टाइम टू टाइम दूसरे स्टेट भी, यूपी बिहार भी कहते रहते हैं कि हमें भी स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दो। लेकिन गवर्नमेंट का कहना है कि जब जीएसटी का हमने 42% आपको देना शुरू कर दिया, पहले आपको 32% मिल रहा था ओवरऑल टैक्स का, तो अब आपको स्पेशल कैटेगरी की जरूरत नहीं है। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। कर्नाटका ने एंटी कन्वर्जन बिल टेबल किया था जिसमें मिनिमम 3 साल की सजा का प्रावधान है। कल हमने डिस्कस किया था इसे। आप उससे ये याद रखें कि कितने ऐसे स्टेट हैं, मैं 3 बता देता हूं आपको। यूपी में भी एंटी कन्वर्जन बिल है, मध्य प्रदेश में भी एंटी कन्वर्जन बिल है और कर्नाटका ने अभी पास किया ही है वहां पे। आज के एडिटोरियल में बिल्कुल खास नहीं है। Changing the iconography of power, एक हिंदुत्व को लेकर के अगेंस्ट अनन्या वाजपेयी हैं, अपने आप को अल्ट्रा मॉडर्न समझती हैं। इन्होंने स्टेटमेंट दिया है, इनका पर्सनल विचार है, अगर आप सहमत हैं तो आप इनके साथ जाएं, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं है इस एडिटोरियल को पढ़ने की। लेकिन हाँ, thinking before linking, however linking of Aadhaar card with voter ID card is must. ये चूंकि आपको आर्टिकल लिखना आएगा, जब मेंस में आंसर लिखना आएगा तो थोड़ा सा आपको प्रो एंड कॉन्स दोनों देखना होता है। आपको यहां से टर्म्स मिल जाएंगे, कुछ सेंटेंस मिल जाएंगे, you can go for it. How the code on wage legalise bonded labour, ये बहुत अच्छा आर्टिकल है चाइल्ड लेबर पर, खास करके चाइल्ड लेबर और बॉन्डेड लेबर। बॉन्डेड लेबर से आपको याद आएगा ईंट भट्ठा पे काम करने वाले मजदूर, ब्रिक किल्न पे काम करने वाले मजदूर। आपको याद होगा, मैंने भी कई बार डिस्कस किया है, आज फिर से मैं नाम ले रहा हूं, कोड ऑन वेज बिल 2019 में लाया गया है। अपने यहां जितने भी लेबर ला थे 50 से ऊपर, इनको केवल 4 कोड में बना दिया गया है, कन्वर्ट कर दिया गया है। Now there are only 4 code in India. Code on wage सबसे नंबर 1 पे था, 2019 में लाया गया, बाकी के 3 कोड 2020 सितंबर में लाए गए हैं। अब भी इन्हें इंप्लीमेंट करना एक टफ टास्क है, बहुत सारे स्टेट ने अभी इंप्लीमेंट नहीं किया है, आधे से ज्यादा ने इंप्लीमेंट नहीं किया है। लेबर चूंकि सेंटर और स्टेट दोनों रूल बना सकती है, कुछ स्टेट मॉडिफाई करके इस पे रूल बना रहे हैं। अब इस आर्टिकल से एक बार गो थ्रू जरूर हो लें, आपको आइडिया मिलेगा कि बॉन्डेड लेबर किस तरीके से एक्चुअली ऐसा नहीं है कि ये वेज लीगलाइज कर देता है रियल अर्थ में। इन्होंने एक तरीके से, अ, हम कहें कि क्रिटिकली गवर्नमेंट को एक सरकास्टिक वे में कहा है कि जो आपने कोड ऑन वेज लाया है वो तो बॉन्डेड लेबर को अब लीगलाइज कर देता है।
बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। ओमिक्रॉन को लेकर के खूब हंगामा मचा हुआ है। ओमिक्रॉन से रिलेटेड ये आर्टिकल है, टाइम हो तो पढ़ लें, अदरवाइज कोई जरूरी नहीं है। अभी ओमिक्रॉन के बारे में चीजें फाइनल निकल करके नहीं आई है। गैब्रियल बोरिक्स जो कि चिले के प्रेसिडेंट बने हैं, इन पे ये आर्टिकल है। नाम भी याद रहेगा तो काम चल जाएगा। चिले जिसका कोस्टल एरिया वर्ल्ड का सबसे लंबा है, लेंथ रसिया के बाद दूसरा सबसे लंबा चिले का है। लेंथ की बात कर रहा हूं मैं, एरिया की नहीं। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। Government disagrees with India's rank in World Press Freedom Index. World Press Freedom Index annually index लाया जाता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ये एक एनजीओ टाइप का ऑर्गेनाइजेशन है, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हैं आप इसे। ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स लाता है। इंडिया को इस बार 142 रैंक दिया गया है 180 कंट्रीज में, तो गवर्नमेंट डिसएग्री है। इस बार बहुत सारे रैंकिंग आपको याद होगा, वर्ल्ड हंगर हंगर इंडेक्स में इंडिया को 101 रैंक दिया गया था। इंडिया ने काफी नाराजगी जताई है, और वो भी 116 कंट्री में। हम बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान से भी भूखे कंट्री हैं, ऐसा हमें कहा गया था। 101 रैंक दिया गया था वर्ल्ड हंगर इंडेक्स में, तब भी इंडिया डिसएग्री था। आज भी इंडिया डिसएग्री है, जब 142 नंबर का रैंक दिया गया है 180 कंट्री में। मतलब हमारे यहाँ प्रेस बिल्कुल म्यूट है, फ्रीडम है ही नहीं। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। श्रृंगला साहब जा रहे हैं म्यांमार, एक्चुअली पहुंच चुके हैं म्यांमार मिलिट्री के साथ बात करने के लिए। इंडो म्यांमार रिलेशन या म्यांमार पे इंडिया की पॉलिसी इंपॉर्टेंट है फॉरेन रिलेशन में। एक्चुअली न्यू दिल्ली रिकॉग्नाइज करता है जो कूप हुआ था म्यांमार में, ये केवल रिस्ट्रेन करने की बात करता है। क्रिटिकली इंडिया ने कभी आ, ये नहीं कहा कि नहीं कूप गलत है। आप इस चीज को अगर थोड़ा सा आपका बैकग्राउंड होगा, फॉरेन पॉलिसी आपने पढ़ी होगी या म्यांमार की स्थिति को जानते हैं, तो आप याद कीजिए कि म्यांमार इंडिया के साथ 1600 किलोमीटर लॉन्ग बॉर्डर शेयर करता है। चाइना 3400 के आसपास करता है। म्यांमार 1600 किलोमीटर बॉर्डर शेयर करता है इंडिया के साथ। म्यांमार से इंडियन नागालैंड जो स्टेट है, अरुणाचल है, और उसके नीचे मणिपुर है, मिजोरम है, यहाँ पे टेररिस्ट या कह लें हम इंसर्जेंट, टेररिस्ट, इंसर्जेंट और नक्सलाइट, ये तीन तरह के वो लोग हैं जो एंटी नेशनल माने जाते हैं। तो ये जो इंसर्जेंट हैं वो नॉर्थ ईस्ट में नाम दिया गया है इनको।
इंसर्जेंट वहां पे कूप आने से, मिलिट्री रूल आने से एक लिमिट तक कंट्रोल हुआ है। That's why India recognise करता है कूप इन म्यांमार को। श्रृंगला साहब जो अपने फॉरेन सेक्रेटरी हैं, ये नाई पे जाएंगे, नई पेइता वहां की राजधानी है। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल है Covishield effects wanes after three month. Different different vaccines का अब इफेक्ट सामने निकल करके आ रहा है कि कौन कितना है, और ये कोई छोटा मोटा पब्लिकेशन ने नहीं पब्लिश किया है। लांसेट जो बायोमेडिकल वर्ल्ड का मास्टर माना जाता है, उसने पब्लिश किया है आर्टिकल कि कोविशील्ड का इफेक्ट तीन महीने बाद खत्म हो जाता है। तीन महीने बाद अब फिर से नॉर्मल हो जाते हैं, अनवैक्सीनेटेड माने जाएंगे। बहुत बड़ी बात कही है लांसेट ने। अब कोविशील्ड याद होगा आपको, सीरम इंस्टीट्यूट पुणे, पूनावाला ने बनाया था इसको, उसकी कंपनी ने बनाया था सीरम इंस्टीट्यूट जो कि पुणे में है, कोविशील्ड। अब लांसेट का यह स्टेटमेंट अनडाउटली बहुत भारी पड़ेगा सीरम इंस्टीट्यूट को, क्योंकि तीन महीने बाद आप अनवैक्सीनेटेड माने जाएंगे एज पर the Lancet, जो एक रिसर्च पब्लिकेट पब्लिकेशन है और काफी इसका जो भी पब्लिकेशन आता है हैवी वेट माना जाता है। चिलई कलान, चिलई कलान उस मौसम का नाम है, उस 40 दिन का नाम है जब कश्मीर में लोग जम जाते हैं, फ्रीज हो जाते हैं। आप देख सकते हैं डल लेक दिखाया गया है फ्रोजन स्टेट में पार्शियली, वहां पे अभी चिलई कलान शुरू हो गया है। जैसे अपने यहाँ ठंड में डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में नेम दिया जाता है, गर्मी का लू कहीं कहते हैं उसे हम, वैसे ही कश्मीर में श्रीनगर में जो 40 डेज का मौसम होता है, जब हार्श विंटर का सीजन है, उसे चिलई कलान कहा जाता है। अब हम आ गए हैं वर्ल्ड में, वर्ल्ड न्यूज में। वर्ल्ड न्यूज पे एक नजर डालते हैं। चाइना ने सैंक्शन लगाया है यूएस गवर्नमेंट ऑफिशियल पर। ये जो उइघुर ट्राइब है, मुस्लिम ट्राइब जिनजियांग रीजन में चाइना के, इनको लेकर के यूएस काफी एक्टिव रहता है, काफी प्रमोट करता है इनके राइट्स को, और चाइना को इस बात से तकलीफ होती है। European Union to push for nine month vaccine validity. European Union जो 27 मेंबर का कंट्री है, यूके जिसका अब पार्ट नहीं है, ये किसी भी वैक्सीन सर्टिफिकेट को केवल 9 महीने के लिए वैलिड मानेगी।
एक आर्टिकल आया है आज, 160 migrants drown off Libyan coast, United Nation का कहना है। एक नजर डालते हैं मेडिटेरियन सी पर। मेडिटेरियन सी।